बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कमीज़ का सिंपल पिछला गोल गला हम किस तरह बनाएंगे। जो हमारे कैजुअल ड्रेसेस होते हैं जिनको हम मुरेबी पट्टी के साथ नीट करते हैं, वो तमाम चीज़ें मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। वैसे तो मैं आपको बुकरम के ऊपर पिछला गला बनाना सिखा चुकी हूँ, मगर आज मैं आपको उरेबी पट्टी के साथ सिखाऊँगी। जो नए लोग हैं, जो नए मेरे सब्सक्राइबर हैं, आप सबकी काफ़ी डिमांड आ रही थी कि आप ही हमें गोल गला बनाना सिखा दें। जो लोग मेरी पिछली वीडियो में नहीं गए, जो मेरे चैनल पर मौजूद हैं, तो प्लीज़ आप एक बार वहां जाकर भी विज़िट कर सकते हैं, आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। मगर जो लोग नए बोलने वाले हैं मैं उनको फिर भी सिखा दूंगी। गला बनाना स्टार्ट करते हैं और ये सीखेंगे कि आसान से आसान करके मैं आपको किस तरह सिखाऊंगी। सबसे आसान और सबसे सिंपल तरीका ये है कि हम अपने पिछले पल्ले को इस तरह पकड़ेंगे और इस तरह खोल के देखेंगे कि ये हमारा बिल्कुल बराबर आ रहा है। ये जो कंधों की सिलाई है ये भी हमारी बराबर होनी चाहिए। ये टिप्स उन लोगों के लिए हैं जो मेरी बहनें, जो मेरी बच्चियां न्यू हैं, बिगनर्स हैं, सिलाई के अंदर इंटरेस्टेड हैं, बहुत शौक़ से सिलाई सीख रही हैं। आप सबके लिए ये टिप बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो ये है मेरा बैक साइड और ये है मेरी शर्ट का फ्रंट साइड। और अगर आप लोग ये गला बनाना सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो भी मौजूद है, आप गला बनाना सीख सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर। अच्छा, तो ये है हमारा कंधा यानी कि शोल्डर। हम इसे इस तरह नापेंगे। ये देखें, इनका आगे पीछे कुछ भी नहीं हो, बिल्कुल बराबर होना चाहिए। आसानी के लिए आप एक चौक से निशान लगा लें, ये करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप अंदाजे पे भी कर सकते हैं। अब हम इसे एक राउंड शेप देंगे। ये तो था मेरा तरीका, आप लोग इसको अंदाजे से राउंड शेप दे सकते हैं चौक की मदद से। अगर आप लोग नापना चाहते हैं तो आप इस तरह से नाप भी सकते हैं। तो ये गला मैंने 4.5 इंच पर इसको चौकिंग की है। अब हम इसे कट करेंगे और इसका जो फ्रंट पल्ला है यानी कि जो शर्ट का फ्रंट साइड है इसे हम हटा देंगे। बिस्मिल्लाह। जो हमारे नॉर्मल गले होते हैं पिछला 4.5, 5.5 और 3.5, ये तीन साइजेस जो हैं ये मेजर साइज़ हैं। इससे ज़्यादा बड़ा होगा तो वो ब्रॉड में चला जाएगा। ये जो 5.5, 4.5 और 3.5 ये नॉर्मल है, ये कैजुअल ड्रेसेस में चलते हैं। ये भी मैं आपको साथ साथ बताती जाऊँ। अगर आप इससे ज़्यादा बढ़ाएंगे तो आपका गला जो है वो फैल जाएगा, जो आपके शोल्डर पे गिरेंगे। अमूमन ऐसा होता है कि आपका जो गला है पीछे भागता है, आपके शोल्डर कंधे से गिरते हैं। रीज़न ये होता है कि आपका बैक गला जो है वो डीप हो जाता है। ये नॉर्मल गला है, ठीक है। गला हमारा कट हो गया। अब इसके ऊपर जो उरेबी पट्टी लगाएंगे वो मैं आपको सिखाती हूँ कि हम किस तरह कट करेंगे। तो मेरे पास है ये एक्स्ट्रा कपड़ा जो इसकी शोल्डर की कटिंग में से निकला था। आप कोई भी पीस स्क्वायर ले सकते हैं। इस तरह आपने स्क्वायर पीस करना है और इस नोक को इस तरह एक ट्रायंगल की शेप देनी है, उरेबी करना है। आसानी के लिए प्रेस भी कर सकते हैं ताकि इसकी एक क्रिस्प बन जाए, आपको कट करने में आसानी हो।
और फिर इस कपड़े को खोल लें। जब आप खोलेंगे तो आपकी जो क्रिस लाइन है इसके ऊपर हम कट करेंगे और हमें 1 से 1.25 इंच की पट्टी कट करनी है। आप चाहें तो इस तरह चॉकिंग भी कर सकते हैं। जो लोग नए हैं वो चॉकिंग करके पट्टी कट करेंगे, जो लोग प्रोफेशनल हैं वो लोग तो आसानी से आइडिया पर भी कट कर लेंगे। ये लीजिए, ये होगी हमारी उरेबी पट्टी। कोई भी राउंड चीज़ अगर आपको नीट करनी है तो यही उरेबी पट्टी यूज़ होगी। अब हम इसको अपने गले के साथ अटैच करेंगे।
अब इस गले को हम खोल लेंगे और इस पट्टी को यहाँ से स्टार्ट करेंगे लगाना। पट्टी लगाते वक्त आपने ये एहतियात करनी है कि ना ही आपने इस पट्टी को ज़्यादा खींचना है और ना ही इस गले को ज़्यादा खींचना है। दोनों चीज़ों को आपने हल्के हाथ से घुमाते जाना है। तो ये पट्टी मैंने लगा ली है और आपने देखा मैंने कितने हल्के हाथ से पट्टी लगाई है, दोनों चीज़ें नहीं खींची। अब इस पट्टी को हम अंदर की साइड पे फोल्ड करेंगे। अब इस पट्टी को हम प्रेस करेंगे
और जब मैं इसे प्रेस करूंगी तो आप देखिएगा कि इसमें बिल्कुल भी झोल नहीं आया। कितनी सफाई के साथ ये मेरी पट्टी पलट होगी। इसीलिए क्योंकि मैंने इसे अटैच करते वक्त खींचा नहीं था, दोनों में से किसी चीज़ को मैंने खींचा नहीं था, ना गले को ना इस उरेबी पट्टी को। अब इसे हम अपनी शर्ट के फ्रंट साइड से अटैच करेंगे।
कंधे की सिलाई अटैच करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम कंधा कुछ इस तरह अटैच करेंगे। हमारी जो साइड की सिलाई है उसे हम गुम करेंगे, यानी कि हम गुम सिलाई के साथ इस पट्टी को नीट करेंगे, जिससे हमारे जो अंदर के धागे हैं ये शो नहीं होंगे। आपने गौर से देखना है मैं किस तरह इस कंधे को अटैच करूँगी। देखिए, जो मैंने आपको कंधा नापने का तरीका बताया था उससे हमारा जो शोल्डर है बिल्कुल बराबर आया है, बड़ा छोटा नहीं हुआ। आपने इस पट्टी को इस तरह रखना है, इस पट्टी से पीछे रखना है। जो एक्स्ट्रा पट्टी है हमारी, इस पट्टी को हम खोल लेंगे। ये है हमारा फ्रंट गला, ये है हमारा बैक गला और ये है बैक गले की पट्टी। ये इस तरह करके आपने नहीं लगाना, आपने इस पट्टी को बाहर निकालना है और इस पट्टी को, इस बुकरम वाली पट्टी को इसके साथ रखना है, फिर सिलाई लगानी है।
फिर इस पट्टी को खोलेंगे और इस बुकरम वाली पट्टी को इसके साथ रखेंगे। इसके ऊपर एक डबल सिलाई लगाएंगे। अब हमने एक बार दोबारा इस पर सिलाई लगानी है। इस पट्टी को हम इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे इस तरह। इस एक्स्ट्रा पट्टी को बुकरम की पट्टी के ऊपर फोल्ड कर देंगे। दो बार इसलिए बोल रही हूँ ताकि आप लोग बहुत अच्छे तरीके से सीख सकें। फिर इस एक्स्ट्रा पट्टी को इस गोल गले की ऊपर वाली पट्टी के ऊपर फोल्ड कर देंगे। और अब इसको मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। ये लीजिए, माशाल्लाह सारी जो कंधे की सिलाई है वो छुप गई है। ऊपर से कुछ इस तरह होगा और नीचे से कुछ इस तरह होगा। अब डिपेंड करता है आपकी चॉइस पे, तुरपाई पहनना पसंद करते हैं तो तुरपाई कर लीजिएगा, अगर आप सिलाई पहनना पसंद करते हैं तो सिलाई लगा लीजिएगा, जिस तरह मैं आपको सिलाई लगा कर दिखाऊंगी। साइड की सिलाई लगाने से पहले मैं आप सबसे एक बात कहना चाहूँगी, अगर आप लोग शोल्डर स्टेप सीखना चाहते हैं कि शोल्डर स्टेप किस तरह के बनते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपको एक वीडियो बना के शोल्डर स्टेप बनाना सिखाऊँगी और मैं आपको उसका फ़ायदा भी बताऊँगी। शोल्डर स्टेप बनाने से, अपनी शर्ट के ऊपर लगाने से हमारा जो गला होता है वो फिक्स हो जाता है, यानी कि हमारा गला आगे पीछे नहीं होता। अमूमन आप सबको शिकायत रहती है या तो हमारा गला पीछे चला जाता है या हमारा गला आगे की तरफ आता है, जो कि नामुनासिब लगता है, अच्छा नहीं लगता। तो शोल्डर स्टेप लगाने से हमारा गला फिक्स हो जाता है। अगर आप सीखना चाहते हैं तो ये आप कमेंट सेक्शन में फैसला होगा, कमेंट करेंगे तो मैं आपको सिखा दूँगी। और अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे, थोड़ा सा टाके को पक्का करेंगे ताकि हमारा टाका खुले नहीं। तो मेरा पिछला गोल गला बनकर हो गया है रेडी। ये लगाई थी मैंने उरेबी पट्टी और आप लोग करीब से देखें कि माशाल्लाह कहीं कोई झोल नहीं है, कहीं कोई सरवट नहीं है, बहुत ही खूबसूरती के साथ ये गला बनकर रेडी हुआ है। इंशाल्लाह आपका गला भी इतना ही सफाई के साथ बनेगा अगर आप लोग मेरी बताई हुई तरकीब को फॉलो करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आपने मुझे बताना है, मेरी वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बताना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, इंस्टाग्राम पे मुझे लाजमी फॉलो करना है। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नई वीडियो में एक नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।